हेलो दोस्तों, मेरा नाम कीर्ति स्वरूप बोरकर है। हमारे नॉलेज चैनल मेघा कंप्यूटर्स में आप सभी का स्वागत है। वीडियो में अगर आपको कुछ भी सीखने मिले तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए कुछ बढ़िया सीखते हैं। हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे M S C I T ये कोर्स कैसा कोर्स है, इसमें हम क्या क्या सीखेंगे, क्या इसमें आपको सीखने मिलेगा, कितने रुपए का कोर्स है, कैसे हम आसपास का ऑथोराइज सेंटर पता करेंगे, हम हर एक चीज को जानेंगे बारीकी से। सबसे पहले हम जानते हैं कि M S C I T का फुल फॉर्म क्या होता है। Maharashtra State Certificate in Information Technology, ठीक है, ये हो गया इसका फुल फॉर्म। और ये ऐसा कोर्स है जो कंप्यूटर जगत में सबसे इम्पोर्टेंट कोर्स माना जाता है, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीजें आपको सीखने मिलेगी और ये इंटरनेशनल लेवल का कोर्स है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जाना है, इसके बारे में अगर कुछ जानना है आपको डिटेल में तो आपको जाना पड़ेगा सबसे पहले इंटरनेट पर। तो ये हम चले गए हैं इंटरनेट पर और देखते हैं कि आपको क्या क्या इसमें पता मिले पता चलेगा। आपको सिंपली गूगल पे जाना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है M S C I T M K C L, ठीक है, इतना एंटर करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा ये सबसे पहला website M S C I T M K C L. यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। आपको M S C I T के बारे में जो भी जानकारी चाहिए वो सब आपको इस वेबसाइट पे मिल जाएगी, ठीक है। चलिए जानते हैं अच्छे से। तो सबसे पहले देखिए, M S C I T एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कोर्स है जो चालू किया था एम के सी एल ने। एम के सी एल मतलब महाराष्ट्र नॉलेज कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने। कब किया था? दो हज़ार एक में, ठीक है। और ये स्पेशली महाराष्ट्र के लिए बनाया गया था, लेकिन आज उसकी इतनी डिमांड है, इस कोर्स में इतने अच्छे अच्छे ऑप्शंस है सीखने के लिए कि आज ये बाहर भी पढ़ाया जाता है, ठीक है। पर हम आज स्पेशली बात करेंगे M S C I T के बारे में। चलो कुछ और जान लेते हैं इसके बारे में। इसमें आप देखते हैं क्या क्या हमें सीखने मिलने वाला है। तो this course comprises of, मतलब इस कोर्स में आपको सीखने मिलेगा एम के सी एल का e learning revolution for all, मतलब एक सॉफ्टवेयर मिलेगा आपको जिसे जिसे हम शॉर्टकट में कहते हैं ईरा। ईरा मतलब E for e learning, R for revolution, A for all. Hands on practice session, मतलब जैसे आपने ईरा को सुना आपको तुरंत में ही उसे करने का, प्रैक्टिस करने का मौका मिलेगा, उसे हम सेशंस कहते हैं। Learning facilitation by certified professional, आपने जो भी पढ़ाई की है उसके लिए आपको सर्टिफिकेट मिलेगी जो प्रोफेशनल लेवल पर रहेगी, गवर्नमेंट की रहेगी। Academic interaction, assessment and collaboration, जो भी चीजें इंपॉर्टेंट है पढ़ाई के क्षेत्र में वो सभी चीजें आपको यहाँ पे सीखने मिलने वाली है, ठीक है। Reading and understanding a highly illustrated book, आपको एक बुक दी जाएगी जो ऑलरेडी हर पेज में उसका बारकोड रहेगा और हर चीज का आपको वीडियो मिलेगा, ठीक है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। आपको यहाँ ऊपर आना है, यहाँ जाना है आपको कोर्स डिटेल में। आप कोर्स डिटेल में जाएंगे आपको देखना है कि इस कोर्स में क्या क्या है, कितने महीने का कोर्स है, क्या सीखने मिलेगा, कैसे होगा हमारा काम, तो हम देख लेते हैं। सबसे पहले ये मैं आपको बता चुका हूँ ये सब लर्निंग ऑप्शंस, मतलब आप कैसे कैसे पढ़ सकते हैं वो ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाएंगे। ठीक है, चलो देखते हैं। M S C I T दो भाग में बनाया गया है इस बार, जॉब रेडीनेस में और I T awareness में। आप इस वेबसाइट पे आपको आना है और यहाँ पे इनका कंपैरिजन आपको एक बार पढ़ के समझ लेना है। ठीक है, मैं भी डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, आप इसको आराम से पढ़ना, ये सारा इसमें चीजें हैं। कोर्स सिलेबस, सिलेबस में क्या क्या रहेगा आप इसको देख लीजिए। ठीक है, चलो सिलेबस में आपको सीखना सीखने को मिलने वाला है M S C I T में दो सौ से ज्यादा स्किल्स, मतलब दो सौ से ज्यादा आपको गुण सीखने मिलेंगे। अगर इनमें से आप ज्यादा से ज्यादा सीखने की कोशिश करो, टाइपिंग स्किल आपको सीखने मिलेगा, twenty first century job skills, ये सब चीजें आपको सीखने मिलेगी जो यहाँ पे लिस्ट में है। तो आप लोग एक बार वेबसाइट को विजिट करो और सारी चीजों को समझ लो कि आपको क्या क्या देखने मिलने वाला है, क्या क्या आप सीखने वाले हैं। ये सारी चीजें अपने कोर्स में कवर की जाएगी। इसमें और इम्पोर्टेंट है कोर्स ड्यूरेशन। आपको पता होना चाहिए कि अभी कोर्स कितने दिनों का होता है। तो ये कोर्स बेसिकली होता है सिक्सटी डेज का। ठीक है, ये कोर्स होता है सिक्सटी डेज का। इसमें आपको फिफ्टी सेशंस क्लासरूम करने हैं, फिफ्टी सेशंस कंप्यूटर पे करने हैं। ठीक है, तो टोटली आपको एक सौ चौवालीस आवर्स दी जाएंगे। सादी भाषा में देखा जाए तो आपको सिक्सटी डेज दिए जाएंगे पढ़ाई करने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट डेट्स। तो आप यही से पता कर सकते हैं कि M S C I T की लास्ट डेट क्या है, तो हम यहाँ क्लिक करके चेक कर लेते हैं। तो अभी इंपॉर्टेंट डेट्स थी ट्वेंटी फिफ्थ जून, जैसे आज चल रहा है थर्ड जुलाई, लेकिन ये डेट चली गई है, तो अभी नेक्स्ट डेट यहाँ अपडेट होने की है, तो वो हो जाएगी। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं फीस, कि M S C I T की फीस कितनी है। आपका टोटल फीस रहेगा चार हजार रुपए। अगर आप एक बार में पे करते हैं तो चार हजार रुपये लगेगा आपको, लेकिन अगर आप इंस्टॉलमेंट चाहते हैं तो आपका फीस बढ़ के चार हजार दो सौ हो जाता है। इसमें आपको इक्कीस सौ रुपये पहले भरने हैं एडमिशन के टाइम, और सेकंड टाइम भरने हैं आपको इक्कीस सौ। तीन महीने का कोर्स नहीं होता है, इसलिए आपको दो महीने में ही इसे पेड करना होता है। समझ में आ गया? चलो आगे बढ़ते हैं। इतनी इन्फॉर्मेशन काफी है आपके लिए। तो M S C I T join करो और कंप्यूटर जगत में, कंप्यूटर के जनरेशन में एंटर करो। बहुत बढ़िया कोर्स है। अगर आपको ज्वाइन करना है M S C I T course और आप देखना चाहते हैं कि आपके आसपास सेंटर कौन सा है, तो आप सिंपली क्या करें, अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है कॉन्टैक्ट अस पे। जैसे आपने यहाँ पे क्लिक किया, आपके सामने स्क्रीन आएगी। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है find nearest authorised learning centre पर।
ठीक है, जैसे आपने यहाँ क्लिक किया आपके सामने एक ऑप्शन आ गया, आपको कोर्स सिलेक्ट कर लेना है यहाँ से M S C I T, और सर्च बाय पिन कोड से आप आसानी से सर्च कर पाएंगे आपके आसपास का centre, A L C centre, authorise centre. Search पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको टाइप करना है आपका पिन कोड। जैसे एग्जांपल के तौर पे हम ये ले रहे हैं हमारा पिन कोड, ये हमने ले लिया। सर्च करेंगे, जैसे आपने सर्च पे क्लिक किया वैसे आपके सामने ये ऐसा मैप आएगा। अब जो भी आपका लोकेशन रहेगा, जैसे ये वाड़ी एरिया है नागपुर का, तो यहाँ पे जैसे ये हमारा सेंटर है, जैसे आपने यहाँ टच किया, और अगर आपको यहाँ पे कॉल करके कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है कि कितने बजे मिलने आना है, एडमिशन करना है, तो आप सिंपली इस नाम पे क्लिक करेंगे। जैसे आपने क्लिक किया आपको मिलेगा सेंटर कोड, सेंटर का नाम, सेंटर में कौन से कौन से कोर्स होते हैं वो, और उसके बाद जैसे आपने क्लिक किया यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर मिल जाएगा। मैंने भी सिक्योरिटी रीजन से इसको हाइड करके रखा है, लेकिन आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो बस यही से आप अपनी पढ़ाई शुरुआत करिए। तो आप M S C I T course join करिए और लाइफ में कुछ बढ़िया सीखिए और I T sector में आगे जाइए और खूब तरक्की करिए। All the best.